श्योपुर की विकास करने वजेपुर में डेंगू निरोधक महा जुलाई 22 की गतिविधियों का आयोजन किया गया और लोगों को वजेपुर की विविन ग्रामों में डेंगू मलेरिया के प्रती जागरू किया गया जिला मलेरिया अधिकारी डॉक्रर एसन बिंदल और जिला मलेरिया सलहकार के रत सिंग कवचे के निर्देशन में डेंगू महा की गतिविधियों का आयोजन मलेरिया टेक्निकल सुपर्वाइजर साहिब मुहम्मद को रिशियो और सियचो जितेंद्र सैन एनम माधुरी अग् ग्रामो का प्रमन कर जन्मानस को डेंगू मलेरिया बीमारी के प्रती जागरुक किया जा रहा है। दी जा रही है ग्राम फरारा में छड़काव कारे सुपर विजन किया गया विकास खन में मलेरिया की रोक्थाम के लिए ग्रामिनों से चचा कर बताया गया कि मलेरिया मादा एनिफलीस मच्छर के काटने से होता है यह मच्छर साफ पानी में पनबते हैं इसलिए हमें अपने घर वा घरों के बाहर साफ सफाई का धियान रखना चाहिए और वर्तनों कूलरों को साफ करके पानी भना चाहिए चाग रुपता ही हमें डेंगू से बजा सकती है इसके लावा मच्छरों को भगाने वाली क्रीम रात को सोने से पहने नीम की पतियों का धुआ करें मच्छर पूर्व में म्लियर्य केस जिन गाउँ में निकले हुआ निकले उन चेत्रों में लगातार रहा है अगर आपने स्माइने की बात करें तो इस महीने में मलेरीय विभाग के दौरा खाका लोगों की जहां से कर ली गई है और का मलब लोगों को सुझाब दिये गए कौन-कौन से चेत्र है मलब चेत्रवाई चेत्र लगवाग कितने संक्या कितनी हो सकती है इस हमारे जैसे पचाँ-चाड़ घॉं में लगाता ये अक्तिविटीब चल रही है हमारे स्वास्ट कारेकर्ता असा कारेकरता एंने एमपी डविव इनके द्वारा लगाता लार्वा शर्वेलार्वा नस्ट्री करन के करवाई की जा रहे हैं अगर अगर अपन इस साल की बात करें सबस्की तो कितने डेंगू से लोग मिलें अपन को अभी डेंगू की केस कोई भी नहीं निकले लेकिन संभावित महरीजों के हमने लगबाग 96 महरीजों की जाच कर ली उसमें कोई पोजिटिविटी नहीं है अभी